ओम श्री गणेशाय नमः। Welcome back to Akhil math classes. आज हम जानेंगे ganesh chaturthi के बारे में। इस साल जो ganeshchaturthi कब, कैसे और किस मुहूर्त में मनाई जाएगी हम जानेंगे। सबसे पहले हम गणेश जी का एक श्लोक पढ़ते हैं और उसकी मीनिंग के बारे में हम जानते हैं। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। इसका अर्थ यह है कि हे घुमावदार सूंड वाले, विशाल शरीर काय, करोड़ सूर्य के समान महान प्रतिभाशाली मेरे प्रभु, हमेशा मेरे सारे कार्य बिना विघ्न के पूरे करें या करने की कृपा करें। आज हम जानते हैं कि गणेश कब और किस समय मनाई जाएगी के बारे में जानते हैं। भगवान गणेश के जन्म के रूप में ganeshchaturthi मनाई जाती है। भगवान गणेश एक पूजनीय देवता है जिन्हें ज्ञान, समृद्धि और सौभाग्य से जोड़ा गया है। भगवान गणेश को गजानन, धूम्रकेतु, एकदंत, वक्रतुंड और सिद्धि विनायक समेत कई नामों से जाना जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद मास के शुक्ल की चतुर्थी से देश भर में ganeshchaturthi पर्व का शुभ आरंभ हो जाता है। यह शुभ यह पर्व मुख्य रूप से दस दिनों तक चलता है। इस दौरान भक्त बप्पा को अपने घर लाते हैं और अनंत चतुर्दशी के दिन बप्पा को विदा कर देते हैं। इस साल ganeshchaturthi 19 सितंबर को पड़ रही है, यानी इस दिन से गणेश उत्सव की शुरुआत हो जाएगी। इस साल भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि 18 सितंबर 2023 और 19 सितंबर 2023 दो दिन पड़ रही है। शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि 18 सितंबर 2023 को दोपहर बारह बज के उनतालीस मिनट से शुरू होकर 19 सितंबर 2023 को दोपहर एक बज के तिरतालीस मिनट खत्म होगी। ऐसे में 19 सितंबर को ganeshchaturthi मनाई जाएगी। इस दिन ब्रह्मा, शुक्ल और शुभ योग बन रहे हैं। भाद्रपद माह की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि 18 सितंबर को दोपहर एक बज के उनतालीस मिनट से शुरू होगी। यह 19 सितंबर को दोपहर एक बज के तिरतालीस मिनट तक रहेगी। 19 सितंबर को गणपति जी की स्थापना का स्थापना का शुभ मुहूर्त सुबह दस बज के पचास मिनट से बारह बज के बावन मिनट तक है। अति शुभ मुहूर्त बारह बज के बावन मिनट से दो बज के छप्पन मिनट तक है। किसी भी शुभ किसी भी काम शुभ काम को मुहूर्त देखकर करने से अति लाभ मिल सकता है। ganeshchaturthi के दिन गणपति बप्पा को घर लाने और उनकी स्थापना करने का शुभ समय ध्यान में रखकर जरूरी है, ध्यान में रखकर करना चाहिए।
सही मुहूर्त में गणपति की प्रतिमा को घर लाए, चौकी पर विराजमान करें। इसके बाद उन्हें सिंदूर, फूलमाला, धूप, दीप, अक्षत, पान, लड्डू, मोदक, दुर्वा आदि अर्पित करें। फिर नियमित रूप से गणेश जी की विधि विधान से पूजा करें। पांचवें, सातवें और ग्यारहवें दिन उनका विसर्जन करें। सही समय पे, शुभ मुहूर्त पे अगर आप गणेश जी की पूजा करते हैं तो भगवान गणेश जी आपको सही फल देते हैं। कृपया करके आप इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें और सबको आपको धन्यवाद यहाँ तक आपको वीडियो तक देखने के लिए। Thank you, thank you so much.